I just want to.
कैसे हो भाई लोग, सब कुछ बढ़िया चल रहा है ना? मेरे पास है इन्फिनिक्स के तरफ से सबसे सस्ता और बहुत ही अच्छा सा स्मार्टफोन जिसका नाम रहने वाला है infinix Hot 12 Play। Smartphone को मैं काफ़ी दिन से यूज कर रहा हूँ। अगर आपका बजट है बहुत ही टाइट, आपको चाहिए गेमिंग स्मार्टफोन, तो ये जो स्मार्टफोन है आपके लिए सबसे अच्छा होने वाला है। स्मार्टफोन को काफ़ी दिन से यूज कर रहा हूँ, एक स्मार्टफोन के बारे में मुझे सब कुछ पता चल गया है। तो चलिए मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ infinix Hot 12 Play ये जो स्मार्टफोन है कैसा होने वाला है, क्या स्मार्टफोन को परचेस करना चाहिए कि नहीं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल में क्लिक करना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले इन्फिनिक्स के बारे में दो चीज़ मैं बता देता हूँ। इन्फिनिक्स का जो हॉट सीरीज होता है बहुत ही सस्ते में अच्छा स्पेसिफिकेशन के साथ देखा जाए गेमिंग स्मार्टफोन, अच्छा कैमरा वाला स्मार्टफोन, उसी के साथ अच्छा डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन लॉन्च करता है। तो ऐसे इन्फिनिक्स ने infinix Hot 12 Play को लॉन्च कर दिया है। ये जो स्मार्टफोन आता है four G B sixty four G वाला वेरिएंट के साथ eight thousand four hundred ninety nine rupees में, और प्राइस पॉइंट के हिसाब से देखा जाए जो स्मार्टफोन है बढ़िया रहने वाला है। बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन के बारे में। ये जो स्मार्टफोन है पीछे से देखने में काफी खूबसूरत होने वाला है और देखने में एक प्रीमियम स्मार्टफोन भी होता है। स्मार्टफोन के पीछे की तरफ है डुअल कलर ग्रेडियंट और पीछे की तरफ यहाँ पर लाइन बार रहने वाला है। ये जो स्मार्टफोन है पीछे से देखने में काफी कूल लगता है। ऐसे भी जो स्मार्टफोन है पतला और हल्का तो नहीं होने वाला है, थोड़ा सा भारी होने वाला है और थोड़ा सा बड़ा स्मार्टफोन होने वाला है। एक हाथ में यूज करने में थोड़ी सी दिक्कत आता है। स्मार्टफोन के पीछे की तरफ देखा जाए डुअल कलर ग्रेडियंट और यहाँ पर दो लाइन बार रहने वाला है। पीछे की तरफ है dual camera setup, quad LED flash, fingerprint sensor और इन्फिनिक्स का ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगा। फिंगरप्रिंट सेंसर जो है बहुत ही फास्ट रहने वाला है। मैं टैप कर रहा हूँ तुरंत ओपन हो रहा है, टैप कर रहा हूँ तुरंत ओपन हो रहा है और इसका फेस अनलॉक भी फास्ट रहने वाला है, यहाँ पर आप देख सकते हो। ये जो स्मार्टफोन आता है बहुत बड़ा सा डिस्प्ले के साथ और प्राइस भी बहुत ही कम रहने वाला है। लेकिन ये जो स्मार्टफोन आता है सेंटर पंच होल डिस्प्ले के साथ, डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन यहाँ पर आपको छोटा देखने को मिल जाएगा। तो इन्फिनिक्स ये चीज बहुत ही अच्छा करता है यार। हॉट सीरीज के साथ जो काम कर रहा है ना बहुत ही अच्छा कर रहा है, बहुत ही सस्ते में सेंटर पंच होल डिस्प्ले के साथ नया स्मार्टफोन को लॉन्च कर रहा है। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में। स्मार्टफोन का डिस्प्ले का क्वालिटी कैसा होने वाला है, क्या वह स्मार्टफोन में फोर के वीडियो को देख पाओगे नहीं, चलिए मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। बात किया जाए डिस्प्ले का साइज के बारे में, जो स्मार्टफोन है बहुत बड़ा सा होने वाला है। 6.82 inch H D plus I P S L C D panel के साथ स्मार्टफोन आता है और यहाँ पर रहने वाला है 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। 90 हर्ट्ज को बहुत ही अच्छी तरीके से इन्फिनिक्स ने ऑप्टिमाइज किया है। यहाँ पर लैग वगैरह मुझे नहीं दिखाई दे रहा है, लेकिन स्मार्टफोन में जो ब्राइटनेस मिलता है वो एवरेज मिलता है यार। अगर थोड़ी सी ज़्यादा रहता तो और भी अच्छा होता। कितना निट्स का ब्राइटनेस मिलता है वो कंपनी ने मेंशन नहीं किया है। जब मैंने आउटडोर में यूज किया मुझे इतना ज़्यादा दिक्कत नहीं मिला है, लेकिन जब मैंने गेम प्ले किया उसी के साथ साथ जब मैंने डायरेक्ट सनलाइट में यूज किया तब मुझे ब्राइटनेस का नीट आ रहा है, क्योंकि और थोड़ा ज़्यादा ब्राइटनेस रहता तो और भी अच्छा होता। ये जो स्मार्टफोन आता है वाइड वाइन एल थ्री सपोर्ट के साथ, आप ओ टी टी प्लेटफॉर्म में फुल एच डी में कंटेंट वगैरह नहीं देख पाओगे।
स्मार्टफोन में आप फोर के वीडियो को भी नहीं देख सकते हो। स्मार्टफोन में जो यूट्यूब वीडियो का सपोर्ट है वो है full H D sixty P का। वीडियो का क्वालिटी आप यहाँ पर देख सकते हो, जो डिटेलिंग, कलर, सैचुरेशन वगैरह दिखाई दे रहा है वो अच्छा रहने वाला है। और सबसे बड़ी बात है, ये जो स्मार्टफोन आता है सेंटर पंचोल डिस्प्ले के साथ, क्योंकि स्मार्टफोन के अंदर आप फुल व्यू डिस्प्ले का मजा ले सकते हो और आप स्मार्टफोन में किसी भी एंगल से वीडियो को वॉच कर सकते हो। अब मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के बारे में। अगर आप बीजीएमआई लवर्स हो या फ्री फायर खेलते हो तो स्मार्टफोन आपके लिए कैसा होने वाला है, क्या स्मार्टफोन गेम खेलने के टाइम हीट वगैरह होता है कि नहीं, चलिए मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। ये जो स्मार्टफोन आता है यूनी एसओसी की तरफ से टाइगर टी 610 चिपसेट के साथ आता है, जो कि एक ऑक्टा कोर चिपसेट है और इसका जो अंततः स्कोर निकल कर बाहर आए one lakh ninety one thousand plus. Smartphone में आप बीजीएमआई गेम को फोर्टी एफपीएस में खेल पाओगे और यहाँ पर जो जायरो मिलता है वो इतना अच्छा नहीं है, जायरो को थोड़ा सा ऑप्टिमाइज करना चाहिए था। ऐसे भी प्राइस पॉइंट के हिसाब से देखा जाए यहाँ पर जो गेमिंग परफॉर्मेंस मिलता है वो बहुत ही अच्छा है। स्मूथ ग्राफिक में आप बहुत ही आसानी से खेल पाओगे। अगर आप बैलेंस ग्राफिक में स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन करते हो तो यहाँ पर लैग वगैरह होता है यार स्मार्टफोन, और एफपीएस में डाउनग्रेड भी हो जाता है। और हाँ भाई, स्मार्टफोन के अंदर हीटिंग का इशू देखने को मिल जाएगा। अगर आप थोड़ा बहुत ज्यादा गेम खेलते हो तो यहाँ पर हीटिंग का इशू देखने को मिल जाएगा। नॉर्मल यूजर के लिए बहुत ही अच्छा सा स्मार्टफोन होने वाला है। जब मैंने ऐप को ओपन किया था स्मूथली ओपन हो रहा था और स्क्रॉलिंग वगैरह में भी स्मूथ परफॉर्मेंस मिल रहा था, क्योंकि यहाँ पर मिलता है नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। मेरे पास जो वेरिएंट है four G B sixty four G वाला variant L P D D R four X RAM के साथ आता है और यहाँ पर आप to three G B RAM को बढ़ा सकते हो। उनके टोटल जो रैम हो जाएगा वो है सेवन जी बी रैम और रैम का जो परफॉर्मेंस मिलता है प्राइस पॉइंट के हिसाब से मैं कहने वाला हूँ ओके ओके रहने वाला है। जो स्मार्टफोन आता है एंड्रॉइड इलेवन के साथ और यहाँ पर एक्सओएस टेन रहने वाला है। एक्सओएस टेन में बहुत ही अच्छा अच्छा फीचर्स मिलता है। यहाँ पर एड्स या ब्लूटूथ वगैरह नहीं मिलता है, लेकिन बहुत सारा शॉर्टकट स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिल जाएगा। स्मार्टफोन के ऊपर टिप्स एंड ट्रिक वीडियो मैंने बनाया, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा, अब ये वीडियो खत्म होने के बाद देख सकते हो। ये चीज मुझे बहुत ही अच्छा लगा। स्मार्टफोन में डुअल स्टूडियो स्पीकर मिलता है और स्पीकर का क्वालिटी प्राइस पॉइंट के हिसाब से बहुत ही अच्छा रहने वाला है। सिंगल माइक के साथ आता है, अगर यहाँ पर डुअल माइक रहता तो और भी अच्छा होता, लेकिन ये जो स्मार्टफोन आ रहा है डेडिकेटेड सिम स्लॉट के साथ, आप dual four G VoLTE SIM card को और एक एस डी कार्ड को यूज कर सकते हो, लेकिन ये स्मार्टफोन में फोर जी प्लस का सपोर्ट नहीं रहने वाला है। ऐसे भी स्मार्टफोन में जो डाउनलोडिंग या अपलोडिंग जो स्पीड मिलता है वो एवरेज रहने वाला है। मोटर को बहुत ही अच्छी तरीके से इन्फिनिक्स ने ऑप्टिमाइज किया है, यहाँ पर हैप्टिक फीडबैक बहुत ही अच्छा मिलता है और सारा लेवल जो रहने वाला है आप यहाँ पर देख सकते हो विद इन लिमिट रहने वाला है। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की कैमरा के बारे में। स्मार्टफोन में फोर के वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे कि नहीं, चलिए मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। ये जो स्मार्टफोन आता है पीछे की तरफ डुअल कैमरा सेटअप के साथ, प्राइमरी जो सेंसर रहने वाला है थर्टीन मेगापिक्सल और एक क्यू वीजे सेंसर रहने वाला है। स्मार्टफोन की बैक कैमरा से आप फुल एचडी में थर्टी एफपीएस पर वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे। यहाँ पर आप देख सकते हो जो डिटेलिंग, कलर, सैचुरेशन वगैरह आ रहा है वो बहुत ही अच्छा आ रहा है। उसी के साथ कुछ पिक्चर सैंपल मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, आप देखकर आंसर लगा सकते हो स्मार्टफोन का थर्टीन मेगापिक्सल का क्वालिटी कैसा होने वाला है। यार प्राइस पॉइंट के हिसाब से देखा जाए यहाँ पर जो क्वालिटी आ रहा है वो ठीक ठाक रहने वाला है, मुझे बहुत ही पसंद आया। ये जो स्मार्टफोन आता है एट मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा के साथ और एट मेगापिक्सल का क्वालिटी भी ठीक ठाक रहने वाला है। हाँ, यहाँ पर जो कलर आता है वो नेचुरल कलर को थोड़ा ज्यादा बूस्ट कर देता है और पोर्ट्रेट फोटो की तरफ देखा जाए इस डिटेक्शन को इतना अच्छे तरीके से मैनेज नहीं करता है।
या प्राइस पॉइंट की तरफ देखो, प्राइस पॉइंट के हिसाब से ठीक ठाक कैमरा परफॉर्मेंस यहाँ पर आपको मिल जाएगा। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में। ये जो स्मार्टफोन है पावर बैंक होने वाला है, क्योंकि ये जो स्मार्टफोन आता है सिक्स थाउजेंड एम एच बैटरी के साथ। ये जो स्मार्टफोन आता है इनबॉक्स टेन वाट का चार्जर के साथ, सिक्स थाउजेंड एम एच के बैटरी को टेन वाट का चार्जर से अगर आप चार्ज करोगे तो जीरो परसेंट से हंड्रेड परसेंट तक चार्ज होने के लिए थ्री आवर्स प्लस टाइम ले लेता है। हाँ, फुल चार्ज होने के लिए जो स्मार्टफोन है टाइम लेता है, क्योंकि चार्ज होने के लिए जो स्मार्टफोन है टाइम लेता है, लेकिन भाई यहाँ पर जो बैटरी बैकअप मिलता है वो लाजवाब मिलता है, क्योंकि मैं एक बार फुल चार्ज कर लेता हूँ तो मेरा डेढ़ दिन तक आराम से निकल जाता है। मैं नाइन्टी हर्ट्स को ऑन करके गेम वगैरह खेलता हूँ, थोड़ा बहुत वीडियो वगैरह देख लेता हूँ, मेरा डेढ़ दिन आराम से निकल जाता है। अगर आप नॉर्मल यूज करोगे आपके केस में थोड़ा ज़्यादा बैटरी बैकअप मिल सकता है। तो इसके बाद आते हैं सीधा कंक्लूजन पार्ट की तरफ। infinix Hot 12 Play ये जो स्मार्टफोन है कैसा होने वाला है, क्या स्मार्टफोन को परचेस करना चाहिए कि नहीं। Four G B sixty four G वाला वेरिएंट के साथ स्मार्टफोन आता है eight thousand four hundred ninety nine rupees में। यार प्राइस पॉइंट के हिसाब से देखा जाए जो स्मार्टफोन है एक नॉर्मल यूजर के लिए, छोटा मोटा गेमर के लिए बहुत ही अच्छा सा स्मार्टफोन होने वाला है। पहला जो रीजन रहने वाला है, जो स्मार्टफोन आता है फोर जीबी रैम के साथ, इतना सस्ते में फोर जीबी रैम के साथ आ रहा है। उसी के साथ यहाँ पर आप थ्री जीबी रैम को बढ़ा सकते हो, टोटल जो रैम हो जाएगा सेवन जीबी। दूसरा जो रीजन रहने वाला है, जो स्मार्टफोन आता है बहुत बड़ा सा डिस्प्ले के साथ, नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट बहुत ही सस्ते में आपको मिल जाएगा। तीसरा जो रीजन रहने वाला है, जो स्मार्टफोन आता है सिक्स थाउजेंड एम एच बैटरी के साथ, बैटरी बैकअप लेकर आपको कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है। तो मैं कहने वाला हूँ यार प्राइस पॉइंट के हिसाब से इन्फिनिक्स ने बहुत ही अच्छा काम किया है और बहुत ही अच्छा सा स्मार्टफोन को लॉन्च किया है। तो आपको कैसा लगा infinix Hot 12 Play, आप मुझे Comment में जरूर बता सकते हो, क्योंकि सबका राय तो अलग अलग होता है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूँ मैंने आपका सारे डाउट क्लियर कर दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल में क्लिक करना।